नमस्कार दोस्तो, वेलकम, इस वीडियो के अंदर हम, अगस्ट 2020, विजन आईस का जो कंट अफेर की मन्थली बुकलेट आ चुकी है, उसको शुरू करने जा रहे हैं, ठीक है, उस बुकलेट को आप विजन आईस की ऑफिशल साइक से डाउनलोड कर सकते हैं, फिडियो पोस् जो पहला section दिया हुआ है, वो है quality and governance, उसमें जो हमारा पहला, जो topic हमें cover करना है, वो है digital personal data protection act 2021, ठीक है, तो ये news में क्यों रहा है, जो उनकी president है भारत E, उन्होंने क्या है, digital personal data protection bill को क्या है, consent दे भी है, तो वो क्या है, एक बन गया है, ठीक है, तो इस दिए ये news में रहा गया था, ठीक है, फिर इस judgment के आने के बाद में बहुत सारी चीजें बदली, और यहाँ पे triple test दिया गया था, Supreme Court के दवारा, केस पुटा स्वामी, केस में ठीक है, उसके बाद में government नहीं data protection करने के लिए क्या है, एक commission बनाया था, justice be and स्री कृष्णा commission या फिर committee बनाया government में, परन्त उस act में बहुत सारी खाम्यां थी, ठीक है, फिर धिरे उसको joint, उसको बेजा गया था, फिर पर बेजा गया था, फिर reform होते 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 है, लोगों के दवारा उसे मांगे गये थे, लोगों से भी सुझाओ मांगे थे, पोटल पे, गवर्मेंट के दवारा, फि इसको नाम देखते हैं, Digital Personal Data Protection Act 2023 है, इसका aim क्या होगा, परस्नल डेटा पर रेटीड है, जो हमारा digital data है, उससे रेलेटीड है, ठीक है, तो परस्नल डेटा कैसा होगा है, जैसे कि हम YouTube चला रहे हैं, तो हमारी वासिस्ट्री क्या है, क्या हम देख रहे हैं, Google चला रहे है, तो जिस तरह से मालेख हमारी वासिस्ट्री को देखी, वो हमें content suggest कती है YouTube, ठीक है, उसके लावा जो targeted advertising की जाती है, क्या-क्या preference है, हम क्या search कर रहे हैं, तो वही सारा जो हमारा वीडियो है, उसी तरह की वीडियो हमें दिखाई देने लग जाते हैं, तो यहां पर क्या है, वो data Digital Personal Data Protection Act 2020, जो पहला इसका aim है, क्या है, to regulate the processing of digital personal data, तो उसको regulate करना है, जो हमारा digital personal data है, उसकी जो processing होगी, उसको regulate करना है, ठीक है, दूसरा है, जो हमारा जो right होगा, यानि कि जिसका data है, जिस बंदे का data है, यानि कि जो मेरा data है, या आपका data है, उसको इस act के अंदर क्या है, वो data principle बोला गया है, data principle, जिसका data है, ठीक है, उसको data principle बोला गया है, तो यह act क्या ensure करेगा, data principle अपने data को protect कर भाए, ठीक है, तो right to protect the data, and तीसरा है, कि उसको data को process करने की जुरूद क्या पड़ी है, या इसके बारे में बताता है, need to process the data for lawful purpose, for example, किसी का fingerprint collect करना है, या या जो digital data collect किया जाता है, उसको criminal identification के लिए भी यूज क्या रसकता है, lawful purpose के लिए भी यूज क्या रसकता है, तो वो भी इसमें act में अंदर बाया गया है, तो तीन इसके aim होगे, to regulate the data, ठीक है, to try to protect their data, of data principles, and तीसरा है, need to process the data for lawful purpose, तो यह या रखने है, ठीक है, उसके बार मे यह act है, वो बताता है कि, it protects the digital personal data को protect करता है, कैसे, by providing obligation of data fiduciary, ठीक है, तो obligation of data fiduciary, तो data fiduciary क्या होता है, for example, मेरा जो data है, वो क्या है, Google collect कर रही है, Google collect कर रही है, या फिर YouTube collect कर रही है, ठीक है, तो मैं YouTube से वीडियो देखने के लिए, अपने हाईजी बनाता हूँ, और मेरा fiduciary की capacity में उसे collect कर रहा है, ठीक है, तो YouTube का, या फिर Google का, क्या है, कुछ responsibility होती है, कुछ obligations होती है, ठीक है, कि यह data हमसे collect कर रहा है, वो safe रहना चाहिए, और वो किसी को बेजे ना, ठीक है, तो obligation of data fiduciary क्या है, इसमें बताया गया है, that is the person, companies, और government entities, whom process the data, उनको data fiduciary बोला या गया है, that is the person to whom the data relates, जिसका data है, ठीक है, तीसरा है, इसमे financial penalty दी गई है, breach के लिए, of rights, duties and obligation, ठीक है, तो rights, यानि कि जो digital, जिसका data है, data principles के rights है, यानि कि हमारे जो rights है, उनको यदि breach क्या रता है, तो भी penalty लगाई जा सकती है, यानि कि जूसरा जो penalty लगाई जा सकती है, जिसका हमारा data है, हमारी क्या है, कुछ duties इसमें define की गई है, यान को violate करते है, breach करते है, तो क्या है, इसमे financial penalty लगाई जा सकती है, ठीक है, and obligations, जिसके जो companies है, उनको obligation रहेगा, कि जो भी data collect कर रही है, वो secure होना चाहिए, उसके लिए adequate security arrangement की जाने चाहिए उनके द्वारा, ठी देखें, तो यह जो act है, वो किसके लिए applicable रहेगा, applicability देखें तो, digital protection data, act की जो जाते है, applicability है, तो यह applicable रहेगा, processing of the digital personal data within India, यान कि जो भी company भात में data process कर पी है, उसके लिए applicable होगा, और इसमें दो तरह का data collect क्या जासकता है, digital data और non-digital data, digital data जो collect क्या गया है हमारा, ठीक पर उसको बाद में digital कर देते हैं, तो इसमें दो तरह का data है, digital form और non-digital form का data है, वो इसमें process करने के बारे में बात की गई है, और वहाँ पे उसको regulate करने के बारे में बात की गई है, ठीक है, तिसरा है, जो processing of personal data है, outside India, तो भारत का data भारत से बाहरे जाके process करना, और providing goods and services in India उसको भी regulate किया गया है, and यह जो act है, वो किस-किस को apply नहीं होगा, it does not apply to the personal data processed for any personal purpose, यानि कि मेरा data, मैं ही processes परूँ, तो उसके लिए act applicable नहीं होगा, ठीक है, the personal data that is made or caused to be made publicly available by, ठीक है, by the data principle to whom such data principle relates, यदि मैं अपना data publicly disclose करता हूँ, तो उसके यह applicable नहीं होगा, और तीसरा any other person who is under legal obligation to make such personal data publicly available, तो कोई भी ऐसा जो आटे बगिर आजिन के लिए applicable होता है, उससे क्या है, जो legal obligation data है कि उनको data actively disclosure करना है, उन पर ये act लगू नहीं होगा, ठीक है, तो ये किस-किस के लगू होगा, जो data भारत में process करते हैं, जो outside data process करते हैं भारत से, और ये किस-किस के applicable नहीं होगा, तो personal data for personal purpose के लिए, and data principles who disclose their data, और legal obligation के लिए जो data है, उसके लिए applicable नहीं होगा, ठीक है, तो consent की जूर्ट पड़ेगी, इसमे क्या है, data को process करने के लिए, जिसका data है, यानकी data principles से consent की जूर्ट पड़ेगी, ठीक है, तो personal data may be processed only for lawful purpose, after obtaining the consent of data principle, उससे ले have right to withdraw the consent at any time, तो data principle ने जो consent दी है, उसका data process करने की वो withdraw की जा सकती है, ठीक है, जबकि जो government legitimate use के लिए यूज करेगी, तब उसको क्या है, the consent will not be required for legitimate use, including the provision of benefit of goods and service by the government or medical emergency के लिए, legitimate use के लिए जो government use करेगी, data को उसके लिए consent की जूर्ट नहीं पड़ेगी, ठीक है, ठीक है, तीसरा ह ये जो act है, वो data protection board of India, एक board गसित कता है, data protection board of India इसके अंदर बनाया गया है, it provides, ये जो board है, वो प्रवाइट कता है, वो इसके अंदर बनाया गया है, इसका काम क्या होगा, ये जो companies है, उनकी compliance को monitor करेगा, कि वो companies इसको compliance को कर रही है या नहीं, ठीक है, यदि नहीं comply करती ह है, तो उसके क्या है, पेनल्टी लगा सकता है, ठीक है, तो monitor the compliance and imposing the penalty, दूसरा है, directing the data fiduciary to take necessary measure in event of data breach, तो data breach हो जाती है, कोई, यदि hacking वगेर हो जाती है, तो उसमें necessary measure steps है, वो लिए जाने चाहिए, data fiduciary के द्वारा, यान कि जो data collect करता है, उसके द्वारा, ठीक है, तीसरा तो member है, वो 2 साल के लिए appointment के जाएंगे, members will be appointed for 2 years and will be eligible for reappointment के लिए, वो eligible होंगे, ठीक है, and इससे में satisfied नहीं हूँ, digital protection, board of India समें satisfied नहीं हूँ, तो इसके बाद में क्या है, appeal वो किसे लाइप करेगी, telecom dispute settlement and appellate tribunal के पास है, TDSAT के पास क्या है, appeal लाइप करेगी, इसके बा उसकी क्या है, कुछ rights बताएगे हैं, और उसकी कुछ duties बताएगी है, तो data principle will have the right to, किस इसका right होगा, data principle को ये right होगा, कि वो obtain the information about processing, कि उसका जो data process होड़ा है, उसकी information वो शीख कर सकता है, शीख the correction and erase of personal data, तो वो correction करा सकता है, वो erase करा सकता है personal data को, तिसरा, right दिया गया है, वो grievance redressal का right दिया गया है, चो था, जो right दिया गया है, वो right to nominate a person, to exercise the right in case of death or incapacity, यदि उसकी मानसिक हालत हो जाती है, या फिर किसी बंदे की death हो जाती है, तो उसका data केसे use करना है, उसके लिए क्या है, हम एक nominee appoint कर सकेंगे, तो right to nominate दिया गया है, तो क्या-क्या right दिया will have the right of obtaining the information about data processing, seek the correction and erasure of personal data, grievance redressal and right to nominate, ये चार राइट्स दिया गया है, उसके बार में duties भी बताई गयी है, कि जो data principle है, यानि कि आप उरी में must not register a false or privileged complaint, तो false complaint हमें नहीं देनी होगी, यदि हम एसा करते हैं, तो 10,000 रुपे की penalty लगेगी, तो violation of duty will be punishable with the penalty of rupees 10,000, ठीक है तो आप उन मुझे पे क्या है, 10,000 रुपे की penalty लगाई जा सकती है, यदि हम लोग क्या है, false claim करते हैं कि मेरा data चोरी हो गया है, या फिर यूज किया जा रहा है illegally, या पर privilege complaint देते हैं, तो फर्निस करते है false particulars, तो 10,000 रुपे का आप पर पाइन लगाई जा सकता है, ठीक है Next is obligation of data fiduciary, तो जो data collect करने वाली company है, उसका क्या obligation रहेगा, तो data fiduciary, यानिकि the entity determining the purpose and means of processing, must उसको क्या करना चाहिए, ensure the accuracy and completeness of the data, तो जो data collect कर रही है company, और data क्या है, accurate होना चाहिए, और complete होना चाहिए, ठीक है, तो जो data collect क्या है, उसको क्या है, उसको क्या है, उसको लिए security safe बोड जो एट्रीट किया गया है उसको पूर्ट करना पड़ेगा उसको इनफर्म करना पड़ेगा प्रंतु इसमें क्या है ? डेट नहीं बताईगी जो इतने टाइमें करना है यह नहीं बताई गया है इसके अंदर ठीक है ? यह एक इंपोरेंट क्रिटिशम भी रहेगा कि data breach तो inform तो करना है परन्तु ये time period नहीं बता गया है ठीक and the effective person को भी inform करना है in event of data breach and erase the personal data as soon as the purpose has met next जो obligation है data fiduciary का उसको जिस काम के लिए उन्होंने data collect किया है वो काम पूरा होने के बाद उनको वो data delete करना पढ़ेगा तो erase the personal data as soon as the purpose has met the purpose मिल गया पुरा हो चुका है तो उसको data delete करना पढ़ेगा and retention is not necessary और यदि retention legal purpose के लिए necessary नहीं है तो उसको data हटा देना चाहिए ठीक है next है इसमें एक important जो data fiduciary है वो establish किया गया है significant data fiduciary concept दिया गया है SDF का ठीक है अधार सरकार है वो इसी data जो fiduciary है उसको significant data fiduciary declare कर सकती है यदि वो on the basis of volume of data बहुत ज्यादा data collect कर रही है और जो personal sensitive information है हमारी वो collect कर रही है उस अधार पर क्या जासकता है या पिर risk to the rights of data principle या पिर जो rights and data principle उनको कितना risk कराएगा उस अधार पर भी classify कर सकती है as SDF potential impact on solidarity and integrity of India जो data collect क्या जारा है उसका भारत की solidarity और integrity पर क्या impact पड़ेगा उसी अधार पर उसको classify क्या जासकता है SDF and security of state risk to electoral democracy public order इन सब बातों के अधार पर क्या है इन factors के अधार पर government किसी भी entity को significant data fiduciary declare कर सकती है और इनको जो मतलब यह है कि उनको significant के बहुत जादा data collect कर रही है और बहुत sensitive data collect कर रही है उनको कुछ extra काम करना पड़ेगा उनको एक extra security देनी पड़ेगी ठीक है data की तो cyber security को ज्यादा strengthen करने पड़ेगी इनको क्या है data protection officer appoint करना पड़ेगा ठीक है तो वो data protection का काम देखेगा data protection officer है वो केवल इन ही को appoint करना है किसको SDF को appoint करना है significant data fiduciary को बाती जो data fiduciary है उनको यह appoint नहीं करना है उनको जरूत नहींगी obligation रहेगा उनका ठीक है तो यह data protection officer इनके नहीं नहीं रहेगा ठीक है एनके data auditor भी appoint करना पड़ेगा significant data fiduciary को और इनका data है उसका impact assessment हो रहा है वो भी इनको क्या है कराना पड़ेगा तो यह additional obligation रहेगा data protection officer को appoint करना data auditor को appoint करना independent हो जो की और दूसरा है तीसरा है इसमें impact assessment करना ठीक है next है इस act से कुछ को exemption दिये गये है कि कौन-कौन सा digital data है personal digital data है जिसको exempt किया गया है तो rights of data principal and obligation of data producers, accept data security, data security के provision को छोड़के बाकी provisions है वो किन cases में apply नहीं होगे exemption क्या है इस act is for notified agency in the interest of security, solidarity and public order जो notified agency है पर ग्यामपल research रहा हो सकती है यह जो research के लिए data collect कर रहे है हमारी security के लिए तो उसके लिए उनको क्या है, exempt किया गया है for research archiving and statistical purpose के लिए data collect किया जा रहा है पर ग्यामपल census वगेरा है तो उसको इसके exemption में बहार रखा जाएगा for start-up and other notified categories to enforce the legal rights and claim prevention and investigation of offences to perform judicial and regulatory function to process in India personal data of non-resident under the foreign contract तो भारत के अंदर क्या है जो non-resident रह रहे है बाहरी लोग रहे है उनका जो भारत के अंदर क्या है data process किया जाएगा तो उन पर क्या है उनको exemption दिया गया है उनको इस act के अंदर आने के जूत नहीं रहेगी and the central government may exempt certain activities को exempt कर सकती है in the interest of security and public order के अधार पर सेंटर सरकार है वो exempt कर सकती है इस act से data processing को ठीक है processing of next important provision है वो child से related है processing of personal data of children तो children का data है वो काफी sensitive होता है ठीक है तो वाहिल processing the personal data of the children पहली बात हम देखाती है उसमें क्या है अठारा साल से कम का बच्चा है तो उसके लिए जो data process करना होगा तो उसके parent की concern चाहिए होगी या फिर guardian की concern चाहिए होगी तो data fiduciary एसा कोई काम नहीं करना चाहिए जो चाहिड के खिलाप हो वेसा कोई काम नहीं करना चाहिए डेटा processing उनको द्वारा नहीं करना चाहिए और जो बच्चों का behavior है उसको ट्रेक नहीं किया जाने चाहिए इस एक का है वो cross border transfer है डेटा भात में collect किया और दूसरे अमेरिका भेज दिया यूरोप भेज दिया तो यह अलाव कता है इस एक क्रोस बॉर्डर ट्रांसफर ऑफ डेटा को अलाव किया गया है असाप्ट वी कंट्रीज गो जिसने गवर्मेट ने रेस्रिक्ट कर रिया है उन कंट्रीज को छोड़के जो कंट्रीज है उनको यह डेटा भेजा जा सकता है तो यह अलाव कता है ठीक है कुछ एक कुछ एक्ट्रीज को चोड़के यह cross border transfer of data is allowed under this act और इसमें पनल्टी का ज लगा जाएगी security measures है वो adequate नहीं होंगे किसी company के तो उस पर क्या है यह 200 क्रोड रुपे की penalty लगा जाएगी तो तीन penalty हमने देखी है अभी तक 10,000 रुपे की penalty है वो data principle लगा जाएगी ठीक है यदि वो duty फुल्फिल नहीं काता है data principle यानि कि आप और में जिसका data है ठीक है बा हम देखते है data principles इस act के अंदर कौन-कौन से data principles दिएगे है ठीक है यह जो act है data protection act digital personal data protection act 2020 यह साथ principles पर बेस्ट है इसका acronym है बनाया है मैंने इसको आप याद कर सकते है campus से c-a-m-p-a-s ठीक है campus यह acronym है जिसके अंदर साथ जो principle है data protection act के वो आज आएगे ठीक है तो acronym में क्या देखेंगे इस बाद में देखते हैं पहले principle देखे हैं तो जो पहला है जो principle है वो principle of consent consent का principle है lawful and transparent use of personal data या कि consent का principle फोलो किया गया है consent लेनी पड़ेगी ठीक data collect करने के लिए process करने के लिए दूतरा है principle of purpose limitation यानि कि जिस काम के लिए आप data collect कर रहे हो तो उसके लिए यूज यूज करना चाहिए use of personal data only for the purpose specified at time of obtaining the consent of data principle या जब आपसे data collect किया जा रहा है और आपकी consent ली जाएगी तब तब उसको purpose बताया जाएगा ठीक है इस purpose के लिए data use के जाएगा principle of data minimization तो इस act के अदर data minimization का principle दिया गया है collection of only minimum data which is necessary for a purpose ठीक है next principle है वो principle of data accuracy तो ensuring that data is correct and updated तो उस principle of storage limitation यानि कि storing data only till it is needed for a specific activity के लिए जब तक उसकी जरूर्थ है तभी तक उसको store किया जाना चाहिए and next principle है the principle of regional security safeguard तो उसने security है उसकी data की ensure की जाना चाहिए और इसमें next principle है वो accountability का principle है principle of accountability through education of data breaches and breach यदि कोई data breach हो जाता है तो उसके लिए कोण accountable रहेगा ठीक है and penalty के लिए क इसको accountables ठहराय जाएगा ठीक है कोई भी breach हो जाती है तो इसको उपर फाइल लगाया जाएगा इसको हम देखते है तो इसको acronym से देखते है कैसे याद रहेगा तो याद रहेगा तभी हमें इसको mention कर सकते है answers में ठीक है तो इसमें compass में C account करता है C for consent तो consent का principle है ठीक है A का A एक यह पर एकुरेसी डेटा एकुरेसी होना चाहिए इसके अलबावा M का है डेटा मिनीमम होना चाहिए डेटा भी क्लेक्टी ठीक है पीक होगया कंपास पी ए फिर A accountability हो जाएगा ठीक है तो data के accountability के लिए तोड़ी डेटा की अकास है वो security के लिए है ठीक है यह सारे जो principles डिटा ओफ कंसेंट डिटा ओफ पर्परपर्स परपरज लिमिंटेशन प्रिसीपल ऑफ मिनिमाइजिए चिप्रिसीपल ऑफ स्थॉरीटी इन को अशे लिख सकते हैं कि आप सी एम पी ए डेवलल एसे अ हम नेक्ष जो है वह हम दिखते हैं इस Act के क्या क्या limitations है. Significance क्या है इस Act का पेले हम Significance देख लेते हैं, इसको पर Significance दियावा था, शरू में ही दियावा है, Significance of Digital Protection Act क्या है? It introduced the data protection को introduce करता है with minimum disruption. यानि कि जो companies है, उनको significant data producers है, SDF को छोड़के, बाकि जो normal data collect करने वाली companies हैं, उनके जादा obligation नहीं दिया गया है, SDF को ही क्या है, data protection officer appoint करना है, data protection officer appoint करना है, DPOs appoint करना है, इनहीं को क्या है, फिर audit कराना है, audit mandatory किया गया है, इनहीं को क्या है, एक और चीज़ बताईए, इन पर क्या है, minimum obligation दिया गया है, minimum जो है, वो disruption क्या गया है, इनेबल करेगा, इससे ease of living बड़ेगी और ease of doing को ये प्रमोट करेगा, business को, ease of doing business को ये प्रमोट करेगा, ठीक है, तो data को use के अजसकेगा for better partners के लिए, ठीक है, तो targeted delivery of medicine के लिए ये कोई data बनाया जा रहा है, तो उसको क्या है, ये, ease of living में भी help करेगा, लोगों की health में भी improvement में, फिर इस act के क्या-क्या limitations है, वो हम देखते है, क्या-क्या इसमें limitation है, ठीक है, पहला limitation दिया हुआ है, violates the fundamental rights, exemption of state, यानकि जो state सरकार जो lawful purpose करेगी data collect करेगी, वो किसी कितन हो सकती है, और उसको surveillance किया जा सकता है, ठीक है, surveillance state का खतरा रहेगा, दूसरा है inadequate safeguard, इसके अंदर क्या है, safeguard नहीं लिएगे है, the transfer of personal data, तो भारत से दूसरे देश में transfer किया जा सकता है, और दूसरे देश में उसको base भी दिया जा सकता है, ठीक है, वहाँ पे उसको जो company, वो क of mishandling the data, तो IT Act 2, Section 43A के अंदर एक ऐसा provisions था, जो कि यदि company में standard करती है data को, या पर data breach होती है, तो उसमें क्या है, जिसना data है data fiduciary को, प्रन्तु इस act के अंदर compensation का principle नहीं है, ठीक है, तो वाइले the fundamental right inadequate step guard है, यदि बाहर देश में transfer के दिया जा है, compensation का principle नहीं है, तो पहला ह और जाएगा है, तो यह जो प्रोसस है, ग्रिवेंस रिश्रेशल की वो काफी complicated है, आर्टी आई का exemption, अप्लिक ओपीशल है, जो government से वाथ है, उनकी क्या है, पब्लिक से वाथ है, उनकी क्या है, परसनल इंफोर्मेशन है, वो आर्टी आई के अंदर में नहीं आएगी, clear definition, इसके अंदर clear definition नहीं दीगी है, पर example, no definition of detrimental effect of any guidance, और determining is such effect, ठीक है, जो डटा collect किया जारे companies का बच्चों के लिए, तो उसका बच्चों के क्या impact पढ़ेगा, detrimental impact होगा, तो उसकी clear definition नहीं define कीगी है, no provision of some rights, तो कुछ एक rights इसमें नहीं दीए गया है, पर example, it does not include right to data portability, तो data portability का right नहीं दिया गया है, और right to be forgotten का भी right है, वो नहीं दिया गया है, ठीक है, तो इसमें, exact के अंदर, ये right to data portability नहीं recognize किया गया है, तो right to data portability क्या होता है, right to data portability, allow करता है individual to obtain and reuse their personal data for their own purpose across different services, तो यदि मैंने किसी को company को data दे दिया, फिर उससे मैं वापस ले सकता इसको portable बनाता है data को, it allows the individual to obtain and reuse their personal data for their own purpose के लिए, ठीक है, और दूसरा है right to forgotten है, यदि कोई data हमारा पिला जा रहा है, public में, तो उसको हम erase कर पाएं, remove कर पाएं, to content so that it is not accessible to the public, ठीक है, कोई वी site पे illegal, लेकुट बगार हो जाती है data को, तो उसको right to forgotten रिया गया है, वो नहीं रिकोगनाईज किया गया है, तो यह दोनों act है वो इसमें रिकोगनाईज नहीं किया गया है, तो वेपरवाड में क्या है, government को हम क्या लिख सकते है, कि right to portability रिकोगनाईज किया जाए, और right to forgotten है, उसको रिकोगनाईज किया जाए, ठीक है, और cross border, जो data बाहर बेज़ा जा यह दो data breach हो जाए है, तो companies है, उन पर कोई time limit नहीं होती है, उनको data tapped को या data breach को report करना होता है, उसको time limit नहीं दे गई है, data protection board को report करने की, तो specific time limit दी जाने चाहिए, तो बी, for the deletion of the data once the purpose has been fulfilled, या फिर जो एक बार data collector या उसमें भी क्या है, specific timeline नहीं दी गई है, कि कितने time के हो गया है, जिस काम के लिए data collect किया गया है, वो पूरा हो गया, तो उसके बाद में एक time limit होई चाहिए, कि उसके बाद में उसको data delete किया जाना चाहिए, तो एसा भी उसमें नहीं दिया गया है, ठीक है, अभी जो next है, वो उसको compare किया गया है, उसको भारत के digital protection act 2020 के साथ compare कि गया है stable में, वो हम देखते हैं, ठीक है, तो general data protection regulation किसका है, यह European Union का है, and भारत का है digital personal data protection act 2023, उनके बीच में क्या अंतर है, वो हम देखते हैं, तो पहला है, general data protection rules है, regulation है, वो apply कते है to the processing of personal data fully or partly by automated means and to the personal data which forms or will form a part of filing system, यह जो है data, वो partial data है processing हो रही है, या फुली data processing हो रही ह तब applicable होगा, या फिर automated हो रही है, तब यह applicable होगा, या या फिर automated हो रही है, तब यह applicable होगा, या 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 प्लूटर सवगेर के दोवारा की खर सकते है, जब कि भारत का digital protection act है, विल apply to, हमने देखा है कि digital, digital and non digital, दो तरह के data पी यह apply होगा, परसनल data को, विचिज़ अप् पार्टली, automated means के दुवारा, दूसरा है चाल्ड की definition बताएगी है, तो इसमें जो चाल्ड है, जो माइनस under the age of 16, जिनके parental consent की दूद पड़ेगी, वो 16 साल की बच्चों की क्या है, parental consent की दूद पड़ेगी, और भारत में क्या है, वो 18 साल से कम का बच्चा है, उसके लिए parental consent इसको डिपोर्ट नहीं करती है, ठीक है, डिटाब्रीज को, जिदि वो डिपोर्ट करेगी तो उन पर क्या है, may have impact on shares, share price, चो था है, जनल डेटा परेक्च्चन दूल्स है, does not include the right to nominate, तो European Union का जो ला है, उसमें क्या है, rules है, उनमें क्या है, right to nominate नहीं दिया गया है, organization have 30 days to respond to data subject के request है, उनका data है, उनका data है, तो right to portability है, वो European Union प्रवाइट काता है, यदि मैं किसी को माल लेते है, YouTube मेरा को data collect कर रही है, तो YouTube से मैं वापस data ले सकता हूँ 30 दिन के अंदर, ऐसा ची बोला गया है, यदि मुझे data चाही होता, तो मैं 30 दिन के लिए YouTube से वापस ल प्रवाइटी नहीं है, ठीक है, और European Union का GDPR है, इस ले दाउन specific mechanism for transferring the data to third country, यान कि ये third country को transfer करने के लिए specific provisions है, उनको follow करना पड़ेगा, corporate rules से उनको companies को follow करना पड़ेगा, यदि वो data to third country, प्रवाइट की कैस में क्या है, data जो transfer है वो allow किया गया है third countries को, the act has not identified any transfer mechanism for transferring the personal data को transfer करने के कोई mechanism नहीं दिया गया है, इसमें, next है वो है, both the controller and processor are under the obligation to appoint a DPO, European Union के case में क्या है, जो भी data collect कर रहा है, जिसके पास data है, यानकि data controller and data processor, दोनों को क्या है, वो digital, जो data protection officer है, उनको क्या है, data protection officer दोनों को appoint करना पड़ेगा, भाग की के अंदर में क्या है, क्या है, क्या data producer है, उनहीं को के वल क्या है, वो data protection officer को appoint करने की जुर्थ है, next European Union की case में क्या है, data controller and data processor are required to maintain the record of processing activities, तो रोपा उनको करने की जुर्थ है, यानकि जो भी data processing कर रहे है, उनका क्या है, record होना चीए, उनके पास, भाग के अंदर एची कोई भी provision नहीं है, this act does not include any obligation for data producer to maintain the record of processing activities, ठीक है, तो हमने क्या देखा, कि भाग का digital protection act है, उसके अंदर क्या है, it will not apply to digital person, दो तरह का apply होता है, ठारा साल से बच्चो के लिए apply होता है, ठीक है, यह सारी बात है हम डिसक्स कर चुके है, तो यह पहला हमारा एक्ट है वो important है, यह काफी, यह हमने काफी detail में डिसक्स कर देखा कर्को कर दो कर दो कर दो यह थो यह समाना होगी है, झालप।